नौसेना प्रमुख ने लॉन्च किया स्वदेशी drone. Adani defence and aerospace द्वारा निर्मित दृष्टि दस स्टार लाइनर drone को भारतीय नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने हैदराबाद में लॉन्च किया गया। फर्म ने कहा कि सभी मौसमों में एकमात्र सैन्य प्लेटफॉर्म है जो दो हवाई क्षेत्रों में उड़ान भर सकता है। कंपनी ने कहा कि नौसेना के समुद्री अभियानों में शामिल होने के लिए यूएवी हैदराबाद से पोरबंदर तक उड़ान भरेगा। भारतीय नौसेना प्रमुख एडमिरल हरि कुमार ने भारतीय नौसेना की जरूरतों के अनुरूप अपने रोडमैप का जिक्र करते हुए रक्षा और सुरक्षा में आत्मनिर्भरता को सक्षम करने के लिए फर्म के प्रयासों की सराहना की है। उन्होंने कहा कि आईएसआर प्रौद्योगिकी और समुद्री प्रभुत्व में आत्मनिर्भरता की खोज में यह एक परिवर्तनकारी कदम है। स्वदेशी कंपनी ने स्थानीय क्षमताओं को विकसित करने के लिए पिछले कुछ वर्षों से व्यवस्थित रूप से काम करके मानव रहित प्रणालियों के प्रति अपनी प्रतिबद्धता प्रदर्शित की है। दृष्टि दस के आने से हमारी नौसैनिक क्षमताओं में बढ़ोतरी होगी, लगातार विकसित होने वाली समुद्री निगरानी और टोही के लिए हमारी तैयारी मजबूत होगी। यह हमारे लिए एक सपना सच होने जैसा है कि भारत में साठ फीसदी से अधिक स्वदेशी सामग्री के साथ एक मीडियम एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस का निर्माण किया गया है। यह स्थापित की गई क्षमता को प्रदर्शित करता है। Ramlala darshan का सारा खर्च जनप्रतिनिधि उठाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राम भक्तों के लिए बड़ा ऐलान किया है। बुधवार को बरेली पहुंच मुख्यमंत्री ने लोगों को Ayodhya आने के लिए न्योता दिया। उन्होंने कहा कि 22 जनवरी के बाद Ramlala के दर्शन के लिए Ayodhya आइए, विधायक सांसद के जरिए Ayodhya आइए, सारा खर्चा जनप्रतिनिधि उठाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि एक समय था जब Ayodhya नाम से कईयों को करंट लगता था, लोग Ayodhya का नाम लेने भी डरते थे, लेकिन आज पूरी दुनिया Ayodhya आना चाहती है। उन्होंने कहा कि एयर कनेक्टिविटी बढ़ाई गई है ताकि सम्मान से लोग आएंगे, Ramlala के दर्शन करेंगे। मुख्यमंत्री योगी बुधवार को दोपहर एक बजे बरेली क्लब मैदान में पहुंचे। उन्होंने यहां कई विकास योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। इसके बाद जनसभा को संबोधित करते हुए लोगों को Ayodhya आने का निमंत्रण दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि आप सभी लोगों को Ayodhya आना है, 22 जनवरी के बाद दर्शन के लिए आइए, विधायक और सांसद के जरिए Ayodhya आइए, सारा खर्चा जनप्रतिनिधि उठाएंगे।
Bharat Jodo Nyaya Yatra से जीत की तैयारी में कांग्रेस। लोकसभा चुनाव से पहले एक बार फिर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी भारत न्याय शुरू करने जा रहे हैं। 14 जनवरी से मणिपुर से शुरू होकर यह यात्रा 20 मार्च को मुंबई में खत्म होगी। राहुल इस यात्रा के दौरान 14 राज्य और 85 जिलों को कवर करेंगे। इस दौरान वे बस से और पैदल 6200 किलोमीटर से ज्यादा की यात्रा करेंगे। यह मणिपुर से शुरू होकर नागालैंड, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात से होते हुए महाराष्ट्र में समाप्त होगी। यह यात्रा हिंदी पट्टी के तीन अहम राज्य मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भी जाएगी। भारत जोड़ो यात्रा एमपी और राजस्थान में भी निकाली गई थी, लेकिन छत्तीसगढ़ में यात्रा नहीं गई थी। इस बार न्याय यात्रा छत्तीसगढ़ में भी पहुंच रही है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी Bharat Jodo Nyaya Yatra के दौरान मध्य प्रदेश में करीब सात दिन रहेंगे। इस दौरान वे छह सौ अट्ठानवे किलोमीटर बस से और पैदल चलेंगे। यात्रा ग्वालियर, चंबल और मालवा के नौ जिलों से होकर गुजरेगी। राहुल राजस्थान के धौलपुर से होते हुए मध्य प्रदेश के मुरैना में प्रवेश करेंगे। यहां से यात्रा ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, आगर, मालवा, उज्जैन, रतलाम से झाबुआ होते हुए राजस्थान के बांसवाड़ा में चली जाएगी। इस रूट में सात लोकसभा सीटें आएंगी। कच्छ में बन रहा Green Energy Park. अदानी समूह के चेयरमैन गौतम अदानी ने बुधवार को वाइब्रेंट गुजरात शिखर सम्मेलन के दौरान राज्य में ग्रीन एनर्जी और नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में अगले पाँच वर्षों में दो लाख करोड़ रुपए, चौबीस अरब डॉलर के निवेश का ऐलान किया। अदानी ने कहा कि इस निवेश से राज्य में लगभग एक लाख प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष नौकरियां पैदा हो सकती हैं। उन्होंने आगे कहा कि शिखर सम्मेलन के पिछले संस्करण में कंपनी ने पचपन हजार करोड़ रुपए के निवेश की प्रतिबद्धता जताई थी। उन्होंने कहा कि इसमें से कंपनी पहले ही पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश कर चुकी है। अदानी समूह के मुखिया गौतम अदानी ने कहा कि कंपनी वर्तमान में कच्छ में 25 वर्ग किलोमीटर में फैले 30 गीगावाट क्षमता के साथ एक ग्रीन एनर्जी पार्क का निर्माण कर रही है, जो अंतरिक्ष से भी दिखाई देता है। अदानी ने कहा कि 2014 के बाद से भारत ने सकल घरेलू उत्पाद में एक सौ पचासी प्रतिशत और प्रति व्यक्ति आय में एक सौ पैंसठ प्रतिशत की वृद्धि हासिल की है, जो भू राजनीतिक और महामारी से जुड़ी चुनौतियों को देखते हुए अद्वितीय है। Malayalam फिल्म निर्माता विनू का हुआ निधन। Malayalam फिल्म निर्माता विनू का निधन हो गया है।
इंडस्ट्री के सूत्रों के मुताबिक बीमारी के चलते फिल्म निर्माता को कोयम्बटूर के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उनका निधन हो गया। निर्देशक सुरेश के साथ मिलकर विनू ने इंडस्ट्री को कई फिल्में दी। रिपोर्ट्स के मुताबिक लोकप्रिय फिल्म निर्माता तिहत्तर वर्ष के थे। वे पेट संबंधी बीमारी से पीड़ित थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक विनू को पेट संबंधी तकलीफ के चलते हाल ही में कोयम्बटूर के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उनका उपचार चल रहा था, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका। विनू के परिवार में उनकी पत्नी और दो बच्चे हैं। Malayalam सिनेमा में सुरेश विनू की जोड़ी काफी चर्चित रही। दोनों ने मिलकर कई Malayalam फिल्में बनाई। इनमें मंगलम वित्तिल मनासेश्वरी गुप्ता, कुसरुथी कत्तू और आयुष्मान भव के नाम शामिल हैं। गुजरात में वाइब्रेंट गुजरात समिट में पीएम-मोदी ने संबोधित करते हुए कहा कि भारत को विकसित बनाने का हमारा लक्ष्य है। आपके सपने ही मोदी का संकल्प है। आज तेजी से बदलते हुए वर्ल्ड ऑर्डर में भारत विश्वमित्र की भूमिका में आगे बढ़ रहा है। आत्मनिर्भर भारत के लिए समृद्ध गुजरात की परिकल्पना के साथ वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का पीएम-मोदी ने उद्घाटन किया। इस दौरान यूएई के राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, चेक गणराज्य के प्रधानमंत्री पेट्र फियाला, मोजाम्बिक के राष्ट्रपति फिलिप जैसिंटो न्यूसी, तिमोर लेस्ते के राष्ट्रपति जोस रामोस होर्टा समेत कई हस्तियों ने शिरकत की। अपने संबोधन में पीएम-मोदी ने कहा कि कुछ समय पहले ही वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट को 20 साल पूरे हुए। बीते 20 वर्षों में इस समिट ने नए विचारों को प्लेटफॉर्म दिया है। इसने निवेश और रिटर्न के लिए गेटवे बनाए हैं। संबोधन के दौरान उन्होंने कहा कि वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट की इस बार की थीम है गेटवे टू द फ्यूचर. 21वीं सदी की दुनिया का भविष्य हमारे साझे प्रयासों से ही उज्जवल बनेगा।
सभी वैश्विक परिस्थितियों से भली भांति परिचित है। ऐसे में आज अगर भारत की इकोनॉमी में इतना रेजिलियंस दिख रहा है, अगर आज भारत की ग्रोथ में इतना मोमेंटम दिख रहा है, तो इसके पीछे बड़ी वजह है बीते 10 वर्षों में स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स पर हमारा फोकस। इन रिफॉर्म्स ने भारत की इकोनॉमी की कैपेसिटी, कैपेबिलिटी एंड कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाने का बहुत बड़ा काम किया है। रिकैपिटलाइजेशन और आईबीसी से हमने भारत के बैंकिंग सिस्टम को दुनिया के सबसे मजबूत बैंकिंग सिस्टम में से एक बना दिया है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर जोर देते हुए हमने चालीस हजार से ज्यादा कंपनीज को समाप्त कर दिया है, कंप्लायंसेस को समाप्त कर दिया है।
जीएसटी ने भारत में टैक्स के अनावश्यक जाल को खत्म किया है। भारत में हमने ग्लोबल सप्लाई चेन के डाइवर्सिफिकेशन के लिए बेहतर माहौल बनाया है। हाल में ही हमने थ्री एफटीए साइन किए ताकि ग्लोबल बिजनेस के लिए भारत और अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन बन सके।
मंगलवार सुबह से ही Satwas Kantaphod क्षेत्र में घना कोहरा छाया रहा। क्षेत्र में कोल्ड डे जैसा नजारा दिखाई दिया। ठंडी हवाओं के साथ दिन की शुरुआत कोहरे से हुई। स्कूली बच्चे भी ठिठुरते हुए दिखाई दिए। कोहरे के कारण लगभग 10 से 15 मीटर की दूरी पर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। घने कोहरे के कारण वाहन चालकों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। अवैध हथियार, अवैध शराब और सट्टा के खिलाफ कुठला पुलिस की ताबड़तोड़ कार्यवाही। पुलिस अधीक्षक Katni द्वारा क्षेत्र में अवैध गतिविधियों पर अंकुश लगाने एवं सतत कार्यवाही करने हेतु समस्त थाना प्रभारियों को निर्देशित किया गया, जिस परिप्रेक्ष्य में दिनांक 9 जनवरी को ताबड़तोड़ कार्यवाही करते हुए कुठला पुलिस ने पहलवान ढाबा के पास शाहनगर रोड से लोहे का तलवार नुमा चाकू लिए एक व्यक्ति मोहित पटेल, पिता दलपत पटेल निवासी इंदिरानगर थाना कुठला को गिरफ्तार किया गया। साथ ही अन्य क्षेत्रों में कार्यवाही करके अवैध हथियार, अवैध शराब और सट्टा के खिलाफ कार्रवाई की। ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार बिल्डिंग में यह पाया गया कि बिल्डिंग के सभी दरवाजों में लोहे की चौखट की जगह चद्दर के पाइप की चौखट बनवाई गई, जबकि जुड़ाई रेत और सीमेंट की जगह गिट्टी का चूड़ा डस्ट से जुड़ाई की गई है। शासन से स्वीकृत की गई राशि का पूर्णतया दुरुपयोग हो रहा है और गुणवत्ताहीन बिल्डिंग बनाई जा रही है। Barwar 22 जनवरी को Ayodhya में होने वाली प्राण प्रतिष्ठा को लेकर संपूर्ण भारतवर्ष में हर्षोल्लास का माहौल है। राम भक्तों द्वारा इस हेतु अपनी खुशी जाहिर करने के लिए किए जा रहे जतन आए दिन देखने को मिल रहे हैं। इसी कड़ी में पुणे से 10 लोगों का एक जत्था Ayodhya तक साइकिल यात्रा के दौरान नगर में दाखिल हुआ, जिसमें आर्मी से सेवानिवृत्त पुलिस कर्मचारी एवं अन्य शासकीय कर्मचारी शामिल है।
यस।
जय श्री राम, जय श्री राम। हम पुणे से प्राण प्रतिष्ठा के लिए Ayodhya निकले हैं, प्रभु श्री राम जी के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के लिए। पुणे से टोटल 10 राइडर है, जिसके अंदर कुछ पुलिस ऑफिसर्स है, मिलिट्री के रिटायर्ड है, ये हमारे संग्राम सर है, ये अभी ऑन ड्यूटी पुलिस में है, चौहान सर है वो ऑन ड्यूटी है। मेरा ट्रैवल्स का काम है, मेरा नाम गिरीश परदेशी है। ऐसे सब अपने अपने क्षेत्र में अच्छे हैं और हमने किसी से एक रुपये की मदद नहीं ली है। बहुत से लोग क्या करते हैं, पैसा कमाने के लिए स्पॉन्सरशिप लेते हैं, ये लेते हैं, वैसा नहीं। हम हमारा काम धंधा छोड़ के खुद के पैसे से हम सब निकले हैं, राम के नाम पे निकले हैं। बस हमको राम चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, राम चाहिए।